हलो दोस्तों, वन वर्ड में आपका स्वागत है, मेरा नाम बैबाओ है और आज का हमारा वर्ड आफ तडे है फस, तो आईए, सबसे पहले हम सीखते हैं, इस वर्ड को प्रिनाूल्स कैसे करना है, तो हम बोलेंगे फस, मेरे साथ रुपीट करिए फस, हमको फस नहीं बोलना ह हमको क्या बोलना है, फस, फस का हिंदी में मतलब होता है हंगामा, जमेला, या फिर बतंगड़ बनाना, तो जब हम जरासी बात को बढ़ा चड़ा कर पेस करते हैं, जरासी बात को बहुत जादा मात्तों देते हैं, तो उसको बोलते हैं फस, तो जैसे कि आप बोलना चाहते हो कि मैं कोई जहमिला नहीं खड़ा करना चाहता हूं तो आप इंगलेस में बोल सकते हो I don't want to make a fuss तो चलिए अब हम एक्जामपल लेते हैं और समझते हैं स्वर्ड को sentence में कैसे use करना है तो हम पहला एक्जामपल लेते हैं इसका हिंदी में मतलब हुआ उसने इतना हंगामा कर दिया जब सोहन ने सराप की एक पून उसके skirt पर गिरा ती है तो चलिए अब हम दूसरा एक्जामपल लेते हैं तो हम बोल सकते हैं some people like to be first over इसका हिंदी में मतलब हुआ कुछ लोग बहुत attention जायते हैं या फिर बोल सकते हैं कुछ लोग बहुत ध्याना कर सिद करना चाहते हैं इस तरह ऐसे कि वो जरासी बात को बढ़ा चड़ा कर पेस करते हैं तो यहां पर first ऐसे verb यूज हुआ है और पहले example में first को हमने ऐसे noun use किया था तो चलिए दोस्तों आज के लिए इतना ही अगर आपको वीडियो पसंद आयो तो इस वीडियो को जरूर लाइक कीचिए और हमारे चैनल वन वर्ड को सब्सक्राइब कीचिए थैंक्यू